नमस्कार, आप सभी का वेलकम है quick study geo चैनल पर। आज का जो टॉपिक है वो है mainland serow recognized by the International Union for Conservation of Nature. ठीक है, तो ये जो आपका मेनलैंड सीरो है उसे कहीं ना आई IUCN ने रिकॉग्नाइज किया है। ठीक है, ये मेनलैंड सीरो क्या है, यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं, है ना, तो इसी के बारे में हम जानेंगे। The mainland serow, a vulnerable mammals species recognized by the IUCN, has been sighted in Assam's Raimona National Park. ठीक है, तो ये जो मेनलैंड सीरो जो है ये, ये एक तरह का मैमल स्पीसीज है, ठीक है, जिसे IUCN ने रिकॉग्नाइज किया है। और ये कहाँ पाया, कहाँ पे देखा गया? असम के रायमोना नेशनल पार्क में। ठीक है, Raimona National Park contribute to the greater Manas landscape. ठीक है, ये रायमोना नेशनल पार्क जो है आपका ग्रेटर मानस जो लैंडस्केप है उससे लगा हुआ है, उसको कंट्रीब्यूट करता है, उससे जुड़ा हुआ है। ठीक है, strengthening, strengthening conservation effort in the region. ठीक, अब जानते हैं रायमोना नेशनल पार्क के बारे में, ये कहाँ पे है, क्या चीज़ है। ठीक है, तो रायमोना नेशनल पार्क जो है is located, is located in the state of Assam. ठीक है, along with the Indo Bhutan border. ठीक है, तो और ये साथ ही साथ जो इंडिया और भूटान का जो बॉर्डर है वहां पे ये बटा हुआ है। ठीक है, Raimona National Park is a significant conservation area. ठीक है, ये एक तरह से कंजर्वेशन एरिया है रायमोना नेशनल पार्क। ठीक, the park share its boundary, its northern boundary with Bhutan Phibsoo wildlife sanctuary. ठीक है, तो ये जो नेशनल पार्क है रायमोना नेशनल पार्क, उसका जो नॉर्दर्न बॉर्डर है वो आपका जो भूटान का जो भिस्बो, फिब्सो, फिब्सो, फिब्सो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उससे लगा हुआ है। और जो वेस्टर्न पार्ट है इस मार्क्ड बाय संकोश रिवर। ठीक है, वेस्टर्न पार्ट में संकोश रिवर फ्लो होता है, forming the inter state boundary between the West Bengal और और असम। ठीक है, ठीक है, इससे क्या होता है, एक तरह से बाउंड्री क्रिएट हो जाता है वेस्ट बंगाल और असम के बीच में। ठीक है, ठीक है, तो ये जो आपका रायमोना नेशनल पार्क है उसके वेस्टर्न पार्ट में ये संकोश रिवर बहता है, और ये जो संकोश रिवर है कहीं ना कहीं एक तरह से बाउंड्री क्रिएट करता है आपका वेस्ट बंगाल और असम के बीच। ठीक है, Assam, the eastern part is transverse, is transversed, transversed by the Saralbhanga river, Saralbhanga river also known as Swarmanga. ठीक है, ईस्टर्न पार्ट जो है ये सरलभंगा रिवर से, आ, मतलब ईस्टर्न पार्ट में सरलभंगा रिवर फ्लो होता है, flowing southward from Bhutan Sarfang district. ठीक है, फिर ये जो कि आता है कहाँ से आपका भूटान का जो सरफंग डिस्ट्रिक्ट है वहां से फ्लो होते हुए ये सरलभंगा रिवर आता है। ठीक है, फ्लोइंग साउथवर्ड फ्रॉम मतलब भूटान के जो सरभंगा डिस्ट्रिक्ट है, सरभंग, सरफंग डिस्ट्रिक्ट है उसके साउथवर्ड से फ्लो होके ये आता है आपका सरलभंगा रिवर, और एक तरह से ईस्टर्न पार्ट बनाता है रायमोना नेशनल पार्क का। ठीक।
अब इसका वेजिटेशन और फ्लोरा यहाँ पे क्या क्या है उसको देखते हैं, जानते हैं। Raimona national park boast boast diverse forest, ठीक है, इंक्लूडिंग मॉइस्ट साल साल फॉरेस्ट, मतलब यहाँ पे क्या क्या मिलता है, तो आपका जो साल फॉरेस्ट है वो मिलता है, ठीक है, some sub Himalayan high alluvial alluvial semi evergreen forest, savanna forest and more, ठीक है, यहाँ पे ये सब चीज़ें, ऑर्चिड ऑर्किड्स, ठीक है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट स्पीसीज और riverine grassland forest within the park, ठीक है, तो ये सारे चीज़ें यहाँ पे मिलती है। फौना क्या है, the park is a home to various wild life. कौन कौन से वाइल्ड लाइफ का ये घर है? Golden langur, Asian elephant, royal Bengal tiger and clouded leopard, ठीक है। तो ये आप जानवरों का नाम को याद रख लीजिए, ठीक है, फौना में। फ्लोरा में तो इतना कोई इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं, ठीक है, तो फौना में याद रख लीजिए कि यहाँ पे क्या क्या पाया जाता है। जैसे आपके ये गोल्डन लंगूर हो गया, ठीक है, आपका रॉयल बंगाल टाइगर और क्लाउडेड लियोपार्ड, ठीक। Notably a recent scientific observation recorded a mainland serow at an usually low elevation of 96 meter above sea level in Raimona National Park, ठीक है, मतलब ये ऑब्जर्व किया गया कि ये ज़्यादातर आपका लो एलिवेशन से 96 मीटर अबव सी लेवल पे ये पाया जाता है, ठीक है। अब मैमल रिसेंबलिंग, अब, अब जानते हैं ये जो मेनलैंड सीरो जो है ये क्या है, ठीक है, तो ये एक तरह का मैमल है जो कि गोट और एंटीलोप के बीच के जैसा दिखता है, ठीक है, उन दोनों के बीच का प्रजाति है। Inhabit inhabits altitude ranging from 200 से 3000 मीटर, मतलब ये लगभग दो 200 से 3000 मीटर की ऊंचाइयों में रहता है। Found across India Bhutan border in Phibsoo wild life sanctuary and Royal Manas National Park in Bhutan, मतलब यहाँ यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। अदर स्पीसीज इंक्लूड द, यहाँ पे और क्या क्या पाया जाता है, जापानी सीरो, रेड सीरो, ठीक है, and Taiwan and Formosan serow, ठीक है, मतलब इसी ये जो आपका मेनलैंड सीरो है इसी प्रजाति का और कौन कौन सा सीरो होता है वो ये सारे नाम है, ठीक है। जैसे आपका जापानी सीरो हो गया, रेड सीरो हो गया, ठीक है, रेड सीरो कहाँ पाया जाता है आपका बांग्लादेश और म्यांमार में, ठीक है, और आपका ताइवान और फॉर्मोसन सीरो, ठीक, तो ये अदर स्पीसीज हैं जो इस स्पीसीज के ही अलग अलग और प्रजाति हैं, ठीक है। तो ठीक है, बस इस टॉपिक में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।